साहस सरोकार परियोजनाओं का लोकार पड़ शिलन्यास करेंगे साथ ही संपूर्णा अनंद संस्कृत विश्विद्याले के मैदान में जनसभा को भी संबोधित करेंगे बड़ी ख़बर आपको वता रहे हैं वरार्सी पहुच चुके हैं पियम मोदी सियम योगी ने पियम मोदी का स्वागत किया है अठारा सो करोर रुपे की परियोजनाओं का लोकार पड़ करेंगे पियम बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं वरार्सी पहुच चुके हैं पियम मोदी बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं जहां तमाम कारिकरमों में शामिल होंगे वहीं वरार्सी की जनता को कई स्वागात भी मिल सकती है बता दें कि प्रधान मंत्री मोदी वरार्सी पहुच चुके हैं जहां वो तमाम कारिकरमों में शामिल होंगे बता दें कि वारार्सी में एरपोर्ट पर पियम मोधी का स्वागत राजिपार नंदी बेन पतेल और सियम योगी आधितनात ने किया है बता दें कि पियम वारार्सी में पहले पब्लिक ट्रांसपोर्ट रुवे की आधार शिला रखेंगे इसके साथ ही जनता की सुभधाओं को बढ़ाने के लिए 1780 करोर रुपे लागत की 28 पर योजनाओं का लोकारपण और शिलन्याज भी करेंगे और इस खबर पर हमारे समवादाता विवेक हम से जुड़ेंगे विवेक प्रधान मंतरी मोदी वारारसी पहुच चुके हैं क्या कुछ खास कालक्रम आज होंगे देखे देश के प्रधान मंतरी अपने संसद्वी इचेतर वारारसी जो है वो पहुच चुके हैं और अपकुल 28 पर योजनाओं का लोकारपण इबढ़ेंगे 1780 करोड की इस परिया जनाओं के साथ साथ वो बनारस की जनता को नई सौगात देंगे और तमाम जो ऐसी कारिकरम है उसमें प्रधान मंतरी नहिंद मोदी सिर्कत भी करेंगे इसके पहले मुख्यमंत्री योगी आदितनात और उत्तापरदेश की राजबाल आनंदी पर पटे एर कोर्ट पर उनका स्वागत किया और संस्कित्र जो विश्विद्याले संपूरा नंद है वहां के कारिकरम जाएंगे वहां के लोग को संभोधित करेंगे और इस कारिकरम से यह खास पर्धाम मंत्री मोदी यानि जो संस्थी छेत्र है उनका उस छेत्र में किया जा रहा है बनारस की जनता कुछ नहीं सवकात दी जा रही है और आने वाले समय में जो आम चुनाव होने वाले उसको लेकर कारिकरताओं से भी मंतन करते हुए बढ़ी निता बार्तियता पाटी के देखे जा सकते हैं क्योंकि जो चुनाव हो काफी महत्पूर चुनाव है बार्चनता पाटी के लिए उत्ता परदेश से होकर ही दिल्ली का रास्ता घुजरता है तो यह नई सोगात है बनारस की जनता के लिए है आने वाले चुनाव को मंद्रजर रखते हुए यह चीज तो पीया मोदी के साथ कौन-कौन लोग मौजूद रहेंगे देखिए मयूरी प्रदामत्र नमोदी के साथ साथ जैसे तप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितनात राजिपाल आनंदीबैन पटेल इसके लावा भारतियांता पाट्टी के बड़े पता अधिकारी बिश्विद्याला के जो वहां के वीशी है जो वहां के बड़े पता अधिकारी है वहां मौजूद रहेंगे और इसके अलावा प्रदामंत्री की सुरच्छा के अगर बात की जाए तो वो पुरी तरह से चाव चौबन देखी गई है बिम बनारस में खुदी सभी सुरच् की चौक चमन की पूरी बेवस्ता है सास्तन प्रसास्तन पूरी तरह से एलोट है और सियम योगिया आधितनात और अनंदिमान पटेल के अलावा जो है बारतियत बाटी के बड़े पता अधिकारियों कार्यकरता प्रदामंत्रेंदमोदी के कार्करम में मौजूद रहेंगे बीवेक जैसा कि आपने बताया कि तमाम कार्करम में प्यामोदी शामिल होगे तो कार्करम की कैसी तैयारिया देखने को मिल रही है और जैसे कि बड़े-बड़े वहां पहुचे हुए है वारारसी में तो क्या ट्रैफिक को लेकर कोई रूट डाइवर्जन किया गया है देखे बनारस एक बड़े-बड़े वहां पहले रहती है और भीर जो है बनारस में अच्छी कासी बनी रहती है ऐसे में रूट डाइवर्जन बकाइदा किया गया है ताकि प्रदामंद्री का जो रूट मार्ग है उसमें किसी प्रकार की ट्रैफिक की बहुस्तान ना की जा प्रशासन ने बढ़िया इंतजाम रूट डाइवर्जन को लेका भी गया है जे धलेवाद बिवेक तमाम जानकारियों के लिए अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा मलिका अरजुन खडगे ने विपक्षी सांसदों की एहम बैठक बुलाई है इस बैठक के बाद विपक्षी सांसद में भवन से विजय चौक तक पैदल मार्च करेंगे बतादे की बैठक में सरकार को घेरने की रंड नीती बनाने पर चर्चा होगी इसके साथ 2019 के मानहानी मामले में राहुल गांधी को दो साल की सजा को लेकर अनराजों में कांग्रेस प्रदर्सन भी करेंगी बता दे सरकार को घेरने की तैयारी में है कॉंग्रेस मलिका अरजुन खडगे ने एहम बैठक बुलाई है और ये आज बैठक होगी जिसमें कॉंग्रेस के तमाम सांसद शामिल होंगे बता दें इस बैठक में सरकार को घेड़ने की पूरी तरह से रणनीती बनाई जाएगी और इस खबर पर हमारे समवादाता विवांशों हम से जुड़ेंगे विवांशों कॉंग्रेस सद्दक्ष मलिका अरजुन खडगे ने विपक्षी सांसदों की एहम बैठक बुलाई है क्या कुछ मन्थन हो सकता है इस बैठक में इसके सांसद राहुल गाधी को पुझवाद के सूरत की कोड़ से दो सानिती सजा सुनाई गई है आपको बताएं कि एक रही के दर्वान राहुल गाधी ने दो हजारुनिस के दौरान मोधी सरनेम पर समंदित एक बयार दिया था पत्यजनक बात कही थी जिसमें कई ना कई देखे तो ललित मोधी और साथी साथ नीवव मोधी और देश के प्धान मंत्री के नाम लेते हुए मोधी सरनेम पर टिपनी की थी जिसके बाद आपको बताए कि राहुल गाधी इस मामले को लेकर चार बार कोट में पेस होते हैं चौती दफा उनकी तरब से कहा जाता है कि फश्टा चार के खिलाफ बात करते हुए इस तरब का बयान दिये हैं क्योंकि नीवव मोधी और ललित मोधी देश के भबूरे हैं वो देश के इसे पैसा देखव हैं विदोशों में गए हुए हैं तो उन पे कही ना कही हुए उ जर्माना रगा था इसको लेकर अब कही ना कहीं देखा जाया तो कॉंग्रेस पार्टी आकरोसित में जरा रही है और कह रहा है कि यह साधिसन पूरी प्रक्रिया की गई है उसके ठीक बात आपको बताए कि कॉंग्रेस पार्टी के राश्ट्रिया देश मलिका अवजुन ख के लिए कि कॉंग्रेस पार्टी का आगे का आप जो रूप होगा जो आगे का रोड मैप होगा वो पर उसके चरदा की जारी है साथिसाथ बिपक्स को साथ लेकर यह रोड मैप प्यार की जारी है वहीं आपको बताए कि दस बज़े से बैठक शुरू होई है और बारव मात्यम से आज कहीं ना कहीं जो देश भर के आम कॉंगेसी नेता है वो अलग अलग जगह पर माफ निकालेंगे दिली के राधानी दिली में भी माफ निकाली जाएगी जिसकी अगवाई कॉंगेस पार्टी के मलीका अवजुन खरगे करेंगे इसमें अगर बताएं तो बिजर चौप जाएंगे और वाश्पती से मिलने का सवय मंगमूर की तरफ सुई मागा गया है वो माननी है वहाँ महीम राश्पती से मिलकर इस मामले पर बात भी करना चाहते हैं जी विवांसो जो राहूल गांटी को दौ साल की सजा सुनाई गई कव लेकर आनों राज्यों में कांगरस प्रदर्सन करेंगी तो यह की ब्राइब को मिलेगा जे आपको बताने कि देज के हर एक राजियो में हर एक यूटी में प्रदरसन देखने को मिलेगा क्योंकि कॉने में प्रदरसन देखने को मिलेगा कर रहे हैं और उनकी तुम से कहा जा रहा है कि यह सत्य की विजय नहीं है और रहुल कादी ने कल एक बात कहीं थी कि सत्य मेरा भगवार जिसके बाद आपको ताए कि कॉंग्रेस के तमाम से नेता है पदाधिकारी है वो लगता रहुल कादी के समर्थन में बोलते हुए नजर कराने के मुद्धे पर सुप्रिम कोर्ट में आज सुनवाई होगी सुप्रिम कोर्ट से अनुमती मिली तो नगर्ड विकास बिभाग ततकाल चुनाओं की प्रक्याश शुरू कर देगा और सीटों का नए सिरे से आरक्षन निरधारित कर कार भी शुरू होगा बता दे की सरकार ने रिपोर्ट दाखिल कर चुनाओं की अनुमती मांगी है सरकार द्वारा दाखिल की गई रिपोर्ट में सुनवाई होगी बता दे की रजज सरकार ने पिछवरा वर्ग आयोग की रिपोर्ट सुप्रिम कोर्ट में दाखिल कर चुनाओं कराने की अनुम प्रिप्रिया शुरू हो जाएगी बता दें सरकार द्वारा दाखिल की गई रिपोर्ट में अज सुनवाई होगी बता दें सीटों के नए सिर्ख से आरक्षर निधारत कर कार्वी शुरू होगा वहीं कोट से अनुमती मिली तो नगर विकास बिभाग तका चुनाओ की प्रिप्रिया शुरू करतेगा प्रदेश में निकाल चुनाओ कराने के मुद्दे पर सुप्रेम कोट में आज सुनवाई होगी बता दें सुप्रेम कौर्ट से अनुमती मिली तो नगर विकास बिभाग ततका चुनाओं की प्रप्रिया शुरू करतेगा और सीटों का नैस सिर्श से आरक्षन निधारित कर कारे की प्रप्रिया शुरू हो जाएगी बता दें कि सरकार ने रिपोर्ट दाखिल कर चुनाओं की अनुमती मांगी है अगर कोट की तरब से अनुमती मिलती है तो जल्द ही चुनाओं की प्रिक्विया भी शुरू कर दी जाएगी और इस खबर पर हमारे समवादाता रितेस हम से जुड़ेंगे रितेस निकाय चुनाओं को लेकर आज सुप्रिम फोर्ट में सुनवाई होगी क्या कुछ जयनकारी देखे मैं वरी मैं आपको बता दू कि आज सुप्रिम फोर्ट में नगर निकाय चुनाओं को लेकर के आज सुनवाई होगी और उसके बाद कहीं न कहीं उत्तर प्रदेश में नगर निकायक चुनाओ की तारिकों का एलान भी हो सकता है पिलहाल ट्रिपल टेस्ट को जो आधार माना जा रहा था ट्रिपल टेस्ट को ले करके जो आई कोट में याज का तायर की गई थी अज सुनवाई की जाएगी और सुनवाई के दोरान अज लगता है कि आधो सकता कुछ फैसला आए जिससे मई और अपरेल के बीच में नगर निकायक चुनाओ कर आए जा सकता है पिलाल अभी तो जानकारी भी नहीं है गुरुवार तो ही नगर विकार के अधिकारी दिल्ली पहुंच चुके हैं और वहां आज सुनवाई ज्यारी होती सुनवाई के बाद यह साफ हो पाएगा रिपोर्ट का क्या आदेश आता है किस तरी की प्रक्रिया फिर अपनाई ज जाती है तो आपके क्या कुछ बदलाओ देखने को मिलेगा मेयर और अध्यक्ष्ट के सीटों पर कि अधिके बिल्कुल जाहिड सी बात है यह प्रिपल टेस्ट के आधार पर पिछावर गायों कुने जो रिकोर्ट सोंपी है उसके बाद कहीं अब राज्य सरकार ने भी सु यह बदाई जा रहे हैं तो इसको लेकर के अजब कर अजिए रहे हैं इसको लेकर के अजब तरीम कोट में आज इसकी फुनुए हो इससाफ को जाएगा कि किस को मतादे निकाय चुनाओं पर सुप्रेम कोर्ट में आज सुनवाई होगी सुप्रेम कोर्ट से अनुमती मिलने के बाद तुना चुनाओं की पिक्रिया शुरू हो जाएगी सुप्रेम कोर्ट से अनुमती मिलने के बाद चुनाओं की पिक्रिया शुरू हो जाएगी और एक बार फिर से हमारे समभाद आता रितेस हम से जोड़ चुके हैं रितेस अगर सुप्रिम कोर्ट से आज सुनवाई होती है और फैसला आजाता तो क्या लगता है कब तक निकाय चुनाओ हो सकते हैं कि अगर नगर निकाइट सुनाओं पर कोई फैसला की तरफ से आता है तो कहीं नहीं करता है क्योंकि नगर सुप्रिम कोड की तरफ से जब फैसला आएगा उसके बागी कहीं कहीं स्टेथी इस पस्ट हो पाएगी फिलाल नगर विकाज विवाग ने पूरी तैयारिया कर ली हैं चुड़ाओ कराने के लिए सारी दवस्ताइं भी कर ली हैं लेकिन उदर से हरी धंटी बिलने के बाद सुप्रिम पोर से फिर कहीं न कहीं उत्तर प्रदेश में नगर निकाय चुनाओं का बिगुल बचेगा औ उन पर भी सीटों पर बदलाओं कि ये सिटिया कहीं न कहीं देखने को लिए सब अस्पस्त होगा सुप्रिम पोर्ड के फचले आने के बाद जी धन्यबाद रिते इस तमाम जानकारियों के लिए भारत में एक बार फिर से कोरोना वाइरस के मामलों में बढ़ोतरी हुई है बतादी की देश में 140 दिन बाद कोरोना मामले की आक्रेश सामनी आई है जिसमें 1300 नए मरीज मिले है वहीं बढ़ते मरीजों को देखते हुए केंदर सरकान ने राज्यों को पत्र लिक कर कहा है कि संक्रमर रोकने के लिए बहतर काम करना होगा 24 घंटे के अंदर 24 नए कोवीड मरीज मिले नुएडा लखनाओं गाज्याबाद में भी कोवीड मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है वहीं इसको देखते हुए कई जिलों में जाँच का दाइरा बढ़ा दिया गया है और रोज 50,000 सेंपल जाँच करने के नरदेश दिये गए है बतादे संक्रमर रोकने के लिए बहतर काम करना होगा यूपी में कोवीड मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है आए दिन कुरोना मरीजों की संख्या बढ़ रही है 24 गंटे के अंदर 24 नए मरीज मिले हैं बढ़ते मरीजों को देखते हुए कि अंदर सरकार ने राज्यों को पत्र लिक कर कहा है कि लगातार कोवीड के आकड़े बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं जिसमें तेरा सौ नए मरीज मिले हैं और इस खबर पर हमारे समवादाता विवेक हम से जूड़ेंगे विवेक एक बार फिर से कोरोना का संक्रमन बढ़ता हुआ नजर आ रहा है वही बढ़ते मरीजों को देखते हुए केंडर सरकार ने राजों को पत्र लिखा है क्या कुछ इस पत्र में लिखा ग्या है क्या कुछ देशा निर्देश दिए गाए है तो यह निश्ची तोर पर कहे जाने वाली बात है कि कोरोना जो है फिर से अपनी तर्स तक वो देश में दे चुका है और इसके अलावा जो है राधानी अगर लखनव की बात करते यहां पर कुस एक्टिव केस्ट के संक्या संक्या में लोगों ने करा दिया लेकिन अभी इस समय की बात की जाए तो अस्पतालों से सरकारी अस्पतालों से वैक्सीन खतम हो चुकी है जिया ना तो कोविट सिल्ड उपलद है ना को वैक्सीन उपलद है जब हमने स्वास्त अधिकारी से इस बारे में पूस्तार्ज करनी चाहे तो ने कहा कि लोगों में वैक्सीन को लेके इन्थ्वाज जो है वो खतम हो चुका था और जो वैक्सीन अस्पतालों पे वो एक या दो जो लोग ही वैक्सीन लगवाने आते तो और पूरी की पूरी जो वैक्सीन की किट थी फूथ खुल के जो है वो बरबाद होती इसके बाद स्वास्त विबाग ने वैक्सीनेशन जो है सब्लाई करना अभी तक बंदकर दिया है और शिफ नीजी एस्पतालों पर जो है वैक तो बिवेक जिस तरह से अब कोविट का खत्रा बढ़ रहा है जैसा कि आप अभी बता रहे हैं सरकारी अस्पतालों में वैक्सीन नहीं है तो क्या इसके लिए स्वास विभाग द्वारा को एक्शन लिया गया है? अभ कोविट मरीजों के लिए कैसी विवस्था अस्पताल में देखने को मिल रही है? फिर चाहे वाई स्वास रिच लेकर रहो है? तमाम चीजों को लेकर देखिए अब तक जितने भी कोवीड मरीज मिले हैं उसमें से कोई भी गंभी कोरोना का मरीज नहीं मिला है लगभग सारे जो मरीज है वो हो माइसुलेशन में इसके लावा अलग-अलग अस्पतालों में कोवीड के लिए अलग वाड भी पहले से बना करने की बात अभी नहीं है धन्यवाद विवेक तमाम जानकारियों के लिए अभी के लिए इतना ही इस दूना की तमाम खबरों के लिए बने रहे है प्रैम टीवी के साथ नमस्कार